असलाम अलेकूप मैं हूँ मारिया जदून और आप देख रहे हैं पाकिस्तान डिफेंस आज हम मश्रुकी पाकिस्तान के बारे में एक ऐसी गुम नाम कहानी सुनाएंगे जो आपके होश उड़ा देगी ये सितंबर 1972 का साल था जब हिंदुस्तान पूरी कोशिश कर रहा था कि किसी तरह अकवाम मुतहदा में बंगलादेश को तस्लीम करवाया जाए अकवाम मुतहदा की जनरल इसमली में ये बहत जोरो शोर से जारी थी कि आया बंगलादेश को एक मुल्क तस्लीम किया जाए या ना किया जाए क्योंके मश्रुकी पाकिस्तान की अलेहदगी के बावजूद बहुत सारे बंगाली इस बात पर मुतफिक थे कि बंगलादेश को बंगलादेश कहना दरुस्त नहीं बलके इसको मश्रुकी पाकिस्तान ही कहा जाए तो बहतर है क्योंके असल पाकिस्तान बनने की अब्तिदा तो हुई ही धाका से थी हता के मशूर बंगाली लहदगी पसंद मुलाना बाशानी भी इस हक में थे कि बंगलादेश का नाम मश्रुकी पाकिस्तान ही रखा जाए यस रुतिहाल हिंदुस्तान के लिए लाजमन नाकाबले कुबूल थी क्योंकि अगर ऐसा होता तो मश्रुकी और मखरबी पाकिस्तान के दुबारा मिलाब का खत्रा बदस्तूर मौजूद रहता लहाज़ा हिंदुस्तान की पूरी कोशिश थी कि बंगलादेश को अक्वाम मुतहदा में जल्द से जल्द तस्लीम करवा लिया जाए बंगलादेश की तरफ से जो वफ अपने मौकिफ की ताईद कर रहा था उसकी खयादत चटागांग से चक्मा कबीले की मलका राजमाता बिनियाता राय कर रही थी जबके पाकिस्तानी वफ की खयादत उसी बनीता राय का बेटा किंग तरी दियो राय कर रहा था दोनों मा बेटा अकवाम मुतहदा में आमने सामने थे हिंदुस्तान ने 80 चोटी का जोर लगाया मगर किंग तरी दियो राय टस से मसना हुए और भरपूर अंदाज ने पाकिस्तान का मौकफ पेश किया किंग तरी दियो राय मश्रुकी पाकिस्तान चटागाग में बसने वाले भुदमत कबीले चक्मा के बाच्छा थे 1970 के इलेक्शन में पूरे मश्रुकी पाकिस्तान में शेख मुझीबुर रह्मान की अवामी लीग सिर्फ दो सीटों पर भारी थी जिन में से एक सीट किंग तरी दियो राय की थी इस सीट को खरीदने के लिए हिंदुस्तान ने एड़ी चोटी का जोर लगाया हता कि जब लालिट से काम ना बन पाया तो जजबाती तोर पर ब्लाक मिल करने के लिए शेख मुझीबर रह्मान की मा को किंग तरी दियो राय के दरबार में भेजा जाता है कि पाकिस्तान की हमायद छोड़ दे आपको बंगलादेश का सदर बना दिया जाएगा तब किंग तरी दियो राय ने तारीखी जुमला कहा कि मैं अपनी बाचाहत तो छोड़ सकता हूँ मगर पाकिस्तान से ख़दारी नहीं कर सकता जब 1971 की जंग शुरू हुई तो किंग तरी दियो राय मश्रुकी पाकिस्तान से एक वफ लेकर निकले और दुनिया के हर उस मुलक के पास गए जिससे मदद मिलने की जरा से भी सब्सक्र ती हता कि इसी दोरान किंग तरी दियो राय को खबर मिली के हिंदोस्तानी फाज धाका में दाखिल हो चुकी है किंग त्री दियोराई के पास अपनी फफ़ादारी तब्दील करने का ये बहतरी मौका था अगर वो चाहते तो बंगलादेश चले जाते जिधर उनका हाथों हाथ इस्तक्बाल होता मगर किंग त्री दियोराई ने ऐसे नाजब मौका पर भी पाकिस्तान से ख़दारी करने से साफ इंकार कर दिया किंग त्री दियोराई चटागांग के बादशा थे मगर वो दिल के भी बादशा थे किंग त्री दियोराई ने ऐलान किया कि जब तक बंगलादेश दुबारा मश्रुकी पाकिस्तान नहीं बन जाता वो बापस नहीं जाएंगे किंग त्री दियोराई मरते दम तक अपने फैसले पर काइम रहे हता कि उनका इंतकाल 2012 में इसलामबाद ने हुआ किंग त्री दियोराई को हकूमत पाकिस्तान की तरफ से ताउमर विफाकी वजीर का अहदा दिया गया था उसके इलावा वो अरजन्टाइन में दस साल पाकिस्तान के सफीद भी रहे किंग त्री दियोराई उन लोगों में से थे कि जब 1971 की जंग के दोरान बड़े बड़े नामने हाद मुस्लमानों ने अपनी वफदारियां तबदील करनी मगर तब भी ये शेर का बच्चा चांद तारे वाले सब्स हिलाली पर्चम के लिए खड़ा रहा किंग त्री दियोराई की अपनी नوجवानी में काईद याजब मुहंद अली जना से कई मुलाकाते हुई थी और शायद ये बाने आने पाकिस्तान का वो मद्बूत किरदार था कि जिसने किंग त्री दियोराई को मरते दम तक मतजलजल ना होने दिया पूरी पाकिस्तानी कौम किंग त्री द्योराई को सलाम पेश करती है किंग त्री द्योराई धाका पर एक बार फिर सब्स हिलाली पर्चम लहराता हुआ देखना चाहते थे केंग त्री दियोराई की ये उमीद पाकिस्तान की आने वाली नसलों पर एक कर्ज है जिसे कभी न कभी जरूर चुकाया जाएगा